जंगली भेड़िया द्वारा एक महिला पर हमला किया गया।
पूरी दुनिया में एकमात्र ऐसा जानवर जिसे कभी पाला नहीं जा सका, जिसे कभी गुलाम नहीं बनाया जा सका, जिसे कभी पट्टा नहीं पहनाया जा सका, नाम है भेड़िया। उत्तर प्रदेश के Bahraich में आतंक का पर्याय बना हुआ है भेड़िया। लगातार कई हमले इसने किए, आठ बच्चों का शिकार इसने कर लिया, एक महिला पर भी हमला किया, एक महिला को भी इसने जिंदा खा लिया। आप जरा सोचिए कि गांव के लोग किस कदर दहशत में जी रहे होंगे। पिछले कई महीनों से Bahraich के आसपास के और ग्रामीण क्षेत्रों में आतंक इसने मचा रखा था। हालांकि ये भेड़ियों का एक झुंड है जो कि इलाके में दहशत बनाया हुआ है। तीन भेड़ियों को पहले ही पकड़ा जा चुका था, ये चौथा भेड़िया है जिसे आज सुबह बमुश्किल पकड़ा जा सका। देखिए, वन विभाग की टीम ने कड़ी मशक्कत की और इस कड़ी मशक्कत के बाद इस भेड़ियों को किस तरीके से पकड़ा गया है ये भी वन विभाग के जो कर्मी हैं वो बता रहे हैं। दरअसल इस भेड़ियों को पकड़ने के लिए बहुत दिमाग लगाया गया क्योंकि ये पकड़ में आ ही नहीं रहा था और रात भर लोग परेशान रह रहे थे। तकरीबन 35 गांव में मुनादी करवाई गई थी, अलर्ट जारी किया गया था और 35 गांव के लोग खुद ही रतजगा करने के लिए मजबूर थे। हथियार लेकर, डंडे लेकर लोग रतजगा कर रहे थे, पहरेदारी कर रहे थे ताकि और भी बच्चे भेड़ियों के शिकार ना हो और भी बच्चों पर ये भेड़िया हमला ना कर दे, महिलाओं पर हमला ना कर दे। भेड़ियों की प्रवृत्ति आप समझिए, ये झुंड में हमला कर देते हैं। एक भेड़िया पहले निशाना बनाता है और उसके बाद बाकी भेड़िए भी टूट पड़ते हैं और यही कारण है कि जंगल का राजा भी इनसे डरता है, जंगल का राजा भी इनसे अकेले लड़ने के लिए डरता है। उत्तर प्रदेश के Bahraich में पिछले कुछ महीनों से भेड़ी भेड़िए नजर आ रहे थे, लेकिन इस बार जब भेड़ियों का आतंक शुरू हुआ तो वो आतंक लोगों की जान जाने के बराबर, इससे कहीं ज्यादा दहशत फैलने लगी है। आठ मासूम बच्चों को उठाकर ले गया भेड़िया, एक महिला को निशाना बना लिया भेड़िया ने और उसके बाद गांव में दहशत का जो माहौल बना है उसकी तस्वीरें आप लगातार News18 पर देख रहे हैं। लेकिन अब जिस भेड़िए को पकड़ा गया है उसे पकड़ने के लिए क्या-क्या मेहनत की है वन विभाग की टीम ने, वो भी आपको बता देते हैं। दरअसल लगातार रैकी की जाती रही है, ड्रोन कैमरे से नजर रखी जाती रही है। जहां जहां पर जिन जिन गांवों के आसपास ये भेड़िया नजर आया है वहां पर जाकर ड्रोन कैमरे से बाकायदा चौबीसों घंटे निगरानी की गई, तब जाकर ये चौथा भेड़िया नजर आया। और जैसे ही रात के तकरीबन 12 बजे वन विभाग की टीम को मालूम पड़ा कि भेड़िया इलाके में Bahraich के किसी एक पर्टिकुलर इलाके में घूम रहा है, वहीं पर पूरी टीम तैनात कर दी गई और वहीं पर पूरी टीम तैनात होने के बाद एक पूरा जाल बिछाया गया जो भेड़िए को समझ में ना आए। और जैसे ही भेड़िया नजर आया पटाखे फोड़े गए, शोर मचाया गया, वहां पर हल्ला किया गया, ढोल बजाए गए। भेड़िया डर के कारण भागा और एक नैरोगेज के पास जाकर वो फंस गया।
और उसी दौरान वहां पर जो डॉक्टर मौजूद थे, वन विभाग के जो डॉक्टर थे, उन्होंने उस भेड़िए को ट्रैंकुलाइज किया, भेड़िया बेहोश हुआ और उसको ले जाकर जाल के अंदर बंद किया गया। ये तमाम मशक्कत करनी पड़ी वन विभाग की टीम को इस चौथे भेड़िए को पकड़ने के लिए। देखिए, जो पहले तीन भेड़िए पकड़े गए थे उनको भी पकड़ा जा चुका था, लेकिन उन तीन भेड़ियों के पकड़े जाने के बाद से ये चौथा भेड़िया लगातार परेशान कर रहा था। गांव के क्षेत्र इस कदर डर के साए में थे कि लोग घरों से बाहर रात में तो छोड़िए, दिन में भी घरों से बाहर निकलना, किसी भी काम के लिए बाहर जाना, इन सब के लिए मुश्किल हो गया था। लेकिन अब लोगों ने थोड़ी राहत की सांस ली। हालांकि वन विभाग अभी भी स्पष्ट नहीं कर पा रहा है कि और कितने भेड़िए हो सकते हैं जो कि इलाके में घूम रहे हैं, और अभी भी ये स्पष्ट नहीं कर पा रहा है कि क्या इन भेड़ियों के झुंड में कितने भेड़िए हैं और भी कोई ताकतवर भेड़िए हैं क्या, क्योंकि ये जो चौथा भेड़िया पकड़ा गया है, कहा जा रहा है कि ये सबसे ज्यादा ताकतवर भेड़िया है। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि भेड़ियों का पूरा एक झुंड होता है जिसमें जो सबसे उम्र दराज भेड़िए होते हैं वो सबसे आगे चलते हैं, जो दिशा निर्देश देती हैं, और पीछे ताकतवर भेड़िए होते हैं, उनके पीछे उनकी महिलाएं और बच्चे शामिल होते हैं, और सबसे पीछे जो लीडर होता है वो चलता है। इस तरीके से पूरा का पूरा भेड़ियों का एक झुंड होता है जो कि हमला करने के टाइम पे भी छुपा रहता है। एक भेड़िए की दस्तक और उसके बाद सारे भेड़िए टूट पड़ते हैं। गांव में अभी भी डर का माहौल है, अभी भी लोग डरे हुए हैं, अभी भी लोगों के मन में वो डर, वो कंपन है, क्योंकि जिस तरीके से आठ बच्चों को इन भेड़ियों ने निवाला बनाया है, महिला को निवाला बनाया है, उसके बाद हर व्यक्ति अपनी जान, अपने परिवार की जान का खतरा अभी भी सता रहा है। वन विभाग मुस्तैद है, लगातार नजर बनाई जा रही है, लेकिन चौथे भेड़िए के पकड़े जाने के बाद थोड़ी सी राहत की सांस है, क्योंकि अभी तक ड्रोन कैमरे में और भी भेड़िए इलाके में घूमते हुए नजर नहीं आए हैं, लेकिन फिर भी मुनादी लगातार की जा रही है। जो ऐसे भी क्षेत्र हैं जहां पर जानकारी नहीं पहुंच पा रही, वहां पर भी अब वन विभाग की टीम जाएगी, क्योंकि जैसे ही भेड़ियों पर हमला होता है, भेड़ियों की एक प्रवृत्ति होती है कि वो तुरंत उस इलाके को छेड़ कर, छोड़कर दूसरे इलाके में शिफ्ट कर जाते हैं और पूरे की पूरी गैंग के साथ शिफ्ट कर जाते हैं। इसलिए ये वन विभाग के लिए बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है कि आखिरकार इन भेड़ियों का झुंड अब किस तरफ जाएगा, किस क्षेत्र में जाएगा, कहां पर रुकेगा, कहां पर हमला करेगा और इस भेड़ियों को पकड़ने के लिए और कितनी मुश्किलें होंगी। फिलहाल वन विभाग की टीम के लिए अभी सबसे बड़ी चुनौती, सबसे बड़ी चुनौती यही है कि इस भेड़िए का झुंड कहां पर अब जाएगा और कुल कितने भेड़िए इस झुंड में शामिल होंगे। आप ये देखिए कि भेड़ियों की एक प्रवृत्ति और भी है। पहले के समय में देखा जाता था कि ग्रामीण क्षेत्रों के आसपास भेड़िए आमतौर पर नजर आ जाते थे और महिलाओं पर सबसे ज्यादा भेड़ियों का हमला होता था। क्या आपको मालूम है कि महिलाओं पर जो हमला होता था उसका कारण क्या होता था? क्यों महिलाओं को कहा जाता था कि वो तड़के सुबह कभी भी अकेले बाहर ना जाएं? क्योंकि महिलाओं के जो मासिक धर्म होते थे उस दौरान भेड़ियों की सूंघने की क्षमता इतनी ज्यादा होती थी कि वो चौदह किलोमीटर दूर से भी सूंघ लेते थे और उन महिलाओं पर हमला कर देते थे, उनको उठा कर ले जाते थे, मार देते थे।
और यही कारण है कि महिलाओं को महीने के तीन दिन जब उनके मासिक धर्म चल रहे होते थे उनको बाहर निकलने से मना कर दिया जाता था, उनको घर के अंदर ही रखा जाता था। और आज भी ये प्रवृत्ति आदिवासी क्षेत्रों में देखी जाती है, क्योंकि भेड़िए दूर से सूंघ लेते हैं अपने शिकार को, और कहीं भी आपको कहीं भी अगर भेड़ियों को खून की खुशबू आ जाती है तो वो उसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। एक तरीके से कहिए तो पागल हो जाते हैं, बौरा जाते हैं और भेड़िए उस जगह पहुंच जाते हैं हमला करने के लिए। और ऐसे ही कुछ मामला यहाँ पर भी सामने आ रहा था। ग्रामीण क्षेत्रों में लगातार हमले भेड़ियों के हो रहे थे और अब डर के कारण जो ग्रामीण क्षेत्रों से बच्चे गायब हुए और जब पता चला कि भेड़िए हमला कर रहे हैं, उसके बाद तमाम शिकायतें और वन विभाग की टीम की कड़ी मेहनत रंग लाई है। चौथा भेड़िया पकड़ा गया है। एक बड़ी चुनौती अभी भी कि कुल कितने भेड़िए ये हैं जिन्हें पकड़ा जाना बाकी है, या ये भेड़ियों का झुंड अब किस तरफ शिफ्ट करने जा रहा है, या इन भेड़ियों को किस तरीके से और पकड़ा जा सकता है, कैसे इनकी रैकी की जा सकती है, इनके पीछे लगा जा सकता है। ये तमाम अभी चुनौतियां वन विभाग की टीम के सामने हैं। एक और आपको बात बता दें, भेड़िया एक ऐसा एकमात्र जानवर जिसे कभी पाला नहीं जा सका। आप देखेंगे शेर हो, बाघ हो, इन्हें पाला जा सकता है, सर्कस में इनको आपने देखा होगा, लेकिन आपने कभी भी भेड़िए को नहीं देखा होगा कि भेड़िए के गले पे कभी कोई पट्टा बंधा हो, भेड़िए को कभी गुलाम बनाया जा सकता हो, भेड़िए को कभी किसी ने घर में पाला हो, कभी नहीं देखा होगा आपने। क्योंकि भेड़िया अगर जबरदस्ती उसको बांध भी लिया जाए, वो जैसे ही छूटेगा वो तबाह कर देगा पूरा इलाका। भेड़िए के बच्चों को अगर कोई सोचे कि बचपन से ले जाके पाल लेगा और अपने पास रख लेगा, हो ही नहीं सकता है। भेड़ियों का पूरा झुंड उस इलाके को उथर पुथर पूरा खराब कर देते हैं और यही कारण है कि भेड़िया सबसे ज्यादा खतरनाक जानवर माना जाता है, शेर से भी ज्यादा खतरनाक जानवर, जिसे ना पाला जा सकता है ना जिसे गुलाम बनाया जा सकता है। आप कितना भी खिलाइए, वो एक ना एक दिन जब भी छूटेगा आप पर हमला कर देगा। और यही कारण है कि इस भेड़िए से बचने के लिए ग्रामीण रातों रात अभी भी जगह करने के लिए मजबूर हैं और वन विभाग की टीम लगातार इनको ढूंढने में लगी हुई है। नमस्कार।